36 गड़ के दुर्ग में गणेश विसरजन के दौरान मारपीट की कई घटनाय सामने आई थी वहीं दुर्ग में थाना पुलगाव शेत्र के अंतरगत पैर पर चार गिरने से लेकर बिबाद भी हुआ था दरसल शिबनाथ नदी में ग्रीन चोक गड़ेश शमीती और खुरसी पार गड़ेश उत्सव समीती अपने अपने शेत्रों से गड़ेश विसरजन के लिए पहुँचे थे तब ही एक होटेल के सामने पैर पर चाय गरने को लेकर की दोनों के बीच में जगला हुआ था मारपीट में एक समीती का युबक घायल हो गया जिसकी इलाज के दौरान मौत हो गई थी इसके बाद गुस्ताय परी जन्रों ने पुलगाव ठाने का घिराप किया मामले में पुलिस ने तीन आरूपियों समेत पांच नाबालिगों को भी गरिफतार किया है आरूपियों को गरिफतार कर ले गया है जिसमेचे आपचारी है और तीन बालिग है और यह तुलूस नहीं है आम घटना का रिक्रेशन कर रहा है तुस्त ग्राइम जो घटना घटी रहती है उसका फुनरस्ताफंत जो इसना मिक्या जाता है इसके जिन जिन इलाकों से यह क आरूपियों को लेकर जा रहे हैं और आगे की लिखा बड़ी वाली कारवाई जो मारवर की जा रही है